सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। जैसे आपको पता ही है कि जेईई एडवांस का रिजल्ट 9 जून को आने वाला है, ठीक है। मार्कशीट वगैरह भी रिलीज़ हो चुकी है और मार्क्स वर्सेस रैंक अपन ने ऑलरेडी डाल दिए। मेरा नाम है रिपु दमन सिंह, मैंने बीटेक कर रखा है IIT Guwahati से। आज का टॉपिक थोड़ा हटके होने वाला है, आज अपन Bitsat के बारे में बात करेंगे। इसके ऊपर मैंने लिटरली कभी मैंने बात नहीं करी, ठीक है, तो आप लोगों को शायद पता भी नहीं मेरा स्कोर कितना है, ठीक है। Bitsat किस लिए होता है? Bitsat, bits pilani, Hyderabad और गोवा, ये तीनों प्राइवेट कॉलेजेस हैं, ये तो लेकिन पता ही होगा आपको। लेकिन ये भी शायद आपको पता होगा कि BITS is one of the best private college in India, क्योंकि ये आईआईटी को राइवल कर देता है, ठीक है। और मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा प्रेप इसका नहीं करा था, तो ज़ीरो प्रेप ही बोलूँगा। ज़ीरो प्रेप ये मत समझ लेना कि मैंने कुछ पढ़ा नहीं था, ज़ीरो प्रेप फॉर Bitsat, ठीक है। And I scored around 305 marks, ठीक है। और ए, मेरे जो 305 तो मैं आपको बताना चाहूँगा वो मेरे ड्रॉप में थे, ठीक है। तो एक्चुअली जब मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट दिया था बिट्स का तो 228 मार्क्स मेरे को मिला था, जो अगली साल मैंने ड्रॉप करके इंक्रीज़ कर लिया था और मैंने कुछ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ा था, ठीक है। तो 228 से I was able to get 305, ठीक है। तो इस वीडियो में यही बताऊंगा और मैं अपने दोस्त की स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ जो 354 लगा के सीएस ले ली थी उसने bits pilani के अंदर, उसकी स्ट्रेटेजी और उसके रिसोर्स बताने वाला हूँ। और उसने आईआईटी छोड़ दिया था क्योंकि ऑब्वियसली उसकी आज़ाद उसकी 6000 रैंक आई थी लगभग, और बिट्स में उसे सीएस मिल रहा था, तो it was a good choice. और स्मार्ट चॉइस यही होता है कि अगर आपका सर्किटल ब्रांच आईआईटी में नहीं मिल रहा है तो आप बिट्स में सीएस ले सकते हैं, ठीक है। उससे फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी नहीं था तो उसने वही ऑप्ट करा and he is placed in Amazon right now, ठीक है। तो मस्त बढ़िया लाइफ चल रही है, ठीक है। तो अब मैं उसी की स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ और मैं अपनी भी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, मेरा क्या था, उसके में डिफरेंस क्या था, कि उसके ज़्यादा मार्क्स क्यों आए भाई, 50 नंबर का डिफरेंस है ना यहाँ पे, तो वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। और सिंपल है, बस सुनते रहिए थोड़ा। पहले बिट्स के बारे में थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेते हैं। वैसे अगर आप bits pilani, अगर आपका ड्रीम कॉलेज है तो बिल्कुल ड्रीम कॉलेज हो सकता है, क्योंकि bits pilani और लगभग IIT Guwahati बराबर लेवल के माने जाते हैं कॉलेज, ठीक है। आईआईटी से कंपेयर करने के लिए मैंने IIT Guwahati उठाया क्योंकि यही कॉलेज है जो bits pilani के राइवल का है, मतलब बराबर। बाकी के आईआईटी इससे बेटर ही हैं और इसके जो नीचे वाले हैं वो bits pilani से नीचे हैं, ऑनेस्टली बता रहा हूँ। bits Hyderabad को आप टॉप एनआईटी से कंपेयर कर सकते हैं, bits Goa को थोड़ा लोअर या मिड एनआईटी से कंपेयर करा जा सकता है, ठीक है। फीस की बात कर लेते हैं, 24 लाख से ज़्यादा लग जाता है आपका fees, fees is an issue, ठीक है। और आईआईटी में यही आपका लग जाएगा 10.5 के अराउंड, तो लगभग 2.5 टाइम्स है फीस तो, तो ये एक इशू है ऑब्वियसली। अब हर चीज़ तो नहीं मिलती ना, थोड़ा प्राइवेट में जा रहे हो तो थोड़ा ऑब्वियस है कि पैसा ज़्यादा लगेगा, क्योंकि आईआईटी गवर्नमेंट साइड से फंडेड है, ठीक है। नो अटेंडेंस पॉलिसी रहती है बिट्स के अंदर, जो कि बहुत ही बढ़िया चीज़ है, बेहतरीन चीज़ है। मैं कह रहा हूँ आईआईटी वालों कब लेके आओगे, 75% अटेंडेंस चलता है आईआईटी में, तो पता है। और ये किसी काम की चीज़ नहीं है कि पढ़ाई कॉलेज में तुम अभी जाओगे तो पता चल जाएगा कैसी होती है, ठीक है। तो जो अटेंडेंस पॉलिसी है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, और इवन इनका जो कोर्स करिकुलम है वो भी काफ़ी ज़्यादा बेटर है as compare to any I I Ts, N I T. सही बता रहा हूँ, ऑनेस्ट तो मैं अपना वो दे रहा हूँ कि मैंने अपने दोस्त के साथ कंपेयर करा है ना, मुझे पता है कि उनका कोर्स करिकुलम बेटर है और इवन अटेंडेंस पॉलिसी भी नहीं है, ठीक है। और इनके कोई रिजर्वेशन नहीं होता चाहे, है ना, तो ये भी बढ़िया चीज़ है।
अब बात आती है हॉस्टल और मैस के बारे में। हॉस्टल और मैस नो डाउट हर आईआईटी से बेटर ही है, लाख गुना बेटर है, सही बताऊँ तो। खाना काफ़ी अच्छा है, हॉस्टल भी बेटर है, कंडीशन आईआईटी से कंपेयर कर लेना, मैं बता रहा हूँ हर चीज़ में बेटर ही है, ठीक है। नए आईआईटीज़ को कह सकते हैं, नए आईआईटीज़ फिर भी कंपेरेबल हो सकते हैं, नए आईआईटीज़ में नया इंफ्रास्ट्रक्चर है, लेकिन जो ओल्ड ओल्ड आईआईटीज़ के ओल्ड हॉस्टल है ना, वो तो भाई बिल्कुल बर्बाद है। IIT Guwahati के हॉस्टल तो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है मेरे हिसाब से, लेकिन उससे ही बेटर थे जो bits pilani के हॉस्टल वगैरह है, और मैथ्स तो बेटर है ही, ठीक है। और एलुमनाई नेटवर्क भी ठीक ठाक है, ठीक है। और सेकंड नंबर पे आ जाता है bits pilani, मतलब आईआईटी दिल्ली के बाद स्टार्टअप इकोसिस्टम में, सही बात है। तो मतलब स्टार्टअप के जितने भी उन्होंने स्टार्टअप बनाए हैं bits pilani के एल एलम्स ने, वो सेकंड नंबर पे है, ये मान लो। आई फर्स्ट पे कौन है? आईआईटी दिल्ली, तो उसके बाद ही है। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है कॉलेज, ठीक है। ब्रांच चेंज सिस्टम वगैरह होता है, तो इसकी आपको टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। कॉलेज बहुत ही ज़्यादा एक्सीलेंट है, बस दिक्कत क्या है, फीस थोड़ी ज़्यादा है, आईआईटी टैग नहीं मिलता जिससे आपको एमएस में थोड़ा फ़ायदा हो, तो बस ये कमियां हैं, बाकी सब बढ़िया है, ठीक है। और कभी कभार सैलरी लोअर मिलती है आईआईटीएन से कुछ कंपनियों में, कुछ कंपनियों में, ऐसा नहीं हर कंपनी में, डिपेंड करता है, ठीक है। अब चलिए आपको मैं रिसोर्सेज बता देता हूँ जो मेरे दोस्त ने फॉलो करे थे। सिंस मैंने तो कोई रिसोर्स नहीं करा था तो मेरा कोई ऐसा केस नहीं है, ठीक है। How he got 354, ठीक है। तो फर्स्ट देखो, जो बेसिक पीसीएम वाले सब्जेक्ट हैं उसमें उसने कुछ एक्स्ट्रा नहीं करा था, जो उसकी एडवांस की प्रेप थी वो इनफ थी। मैथ्स जैसे हो गया कुछ भी, इसलिए उसने एक्स्ट्रा कुछ नहीं करा, ठीक है। जेई एडवांस की अगर आपने प्रेप कर रखी है तो इस more than enough, question easy ही आते हैं और मोर मोर स्पीड ओरिएंटेड होते हैं, जितना ज़्यादा स्पीड सॉल्विंग कर पाओगे उतना ज़्यादा बेटर है, ठीक है। इंग्लिश के लिए मैं बता देता हूँ, ठीक है। देखो इंग्लिश मेरा दोस्त ने जितना बताया और मेरे को भी यही लगता है कि सबसे ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट है ये, एक तरह से फ्री मार्क्स होते हैं, ये आपका स्कोर प्लस कराएंगे, मतलब 300 है तो 300 से 350 पहुंचाने में आपकी इंग्लिश ही आपको हेल्प कराएगी, ठीक है। तो इसे आप बिल्कुल भी निगलेक्ट नहीं कर सकते। और रिसोर्सेज क्या हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जो मेरे दोस्त ने वोकैब के लिए यूज़ करा था वो वर्ड पावर मेड ईजी करके एक बुक आती है, ये वाली नॉर्मन लुइस की, ये फॉलो करी थी उसने, ठीक है। तो वो तो क्या करता था, डेली डेली पढ़ता रहता था, तो ये मोटी बुक है वैसे तो, ठीक है, और कंप्लीट हो गई थी पूरी वोकेबलरी है इसमें, और अच्छे खासे आपको पूरी इंग्लिश की वोकैब का आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। और दूसरा ग्रामर के लिए उसने रेन एंड मार्टिन यूज़ करी थी, जो अपन हाई स्कूल में यूज़ करा करते थे, and it's more than enough, इससे ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। और बाकी उसने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ ऐसे इंग्लिश में नहीं पढ़ा था। तो ये दोनों बुक्स हैं जो उसने फॉलो करी थी रिलीजियसली, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जो जनरल इंग्लिश है ना, उसके लिए रेन एंड मार्टिन काफ़ी अच्छी बुक है, लेकिन हो सकता है आपको टफ भी लगे स्टार्ट में, ठीक है, और टाइम टेकिंग भी हो सकता है। तो एक शॉर्टकट ही बताया मेरे दोस्त ने, तो मैं अभी आपको शेयर करता हूँ, ठीक है। शॉर्टकट ज़रूर सुन लिया करो, क्योंकि ये यही होती है चीज़ें जो हाई स्कोर आप जिससे ला सकते हो मिनिमम टाइम में, ठीक है। और वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं एक आप जो चीज़ चीज़ बता दूँ, देखो भाई अपनी अभी जोसा की काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है, तो अपन ने पेड काउंसलिंग निकाली है, तो अगर आपको ज्वाइन करना है, ठीक है, मैं आपको अपना पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा, सही सुना आपने, ठीक है। कोई भी आपको ब्रांच से रिलेटेड कौन सी ब्रांच ज़्यादा बेटर होती है, इलेक्ट्रिकल कौन सा college, NIT versus IIT, A to Z पूछ सकते हो, मैं आपको अपना पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा। मेरे साथ मेरा दोस्त है आईआईटी बीएचयू के, इसका एक करोड़ का प्लेसमेंट मिला था उसको, ठीक है। तो वो भी मेरे साथ है इसी में, ठीक है। और बस आपको कुछ नहीं करना है, इस यूज़र नेम पे मुझे मैसेज कर देना, मैं आपको डिटेल मार दूंगा, या फिर आप ये क्यू आर कोड को स्कैन कर लीजिए, सिंपल एज दैट। आ जाइए। और मैं बता रहा हूँ इंडिया की चीपेस्ट काउंसलिंग है, ये रेंज है, आप देख सकते हैं प्राइस का, इससे सस्ता कहीं नहीं मिल जाए, मिल जाए तो नाम बदल देना, ठीक है। और वो भी आई I T N द्वारा, ठीक है। तो ज़रूर से आके ज्वाइन करिएगा। आज अपन सेशन करेंगे नौ बजे फिर से, तो अगर आपने पुराना सेशन आपका मिस होता है टेंशन मत करो, सब रिकॉर्डेड लेक्चर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलो चलो वापस आते हैं bits pilani पे, ठीक है। हाँ, अब बुक्स, बुक्स की बात कर लेते हैं, जो अभी अपन ने बुक्स मैंने बताई थी, क्वालिटी तो बहुत है। बुक्स अगर आप डायरेक्ट रीड करोगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा, लेकिन बात है कि यार टाइम भी तो बहुत लगता है, टाइम कम बचा है तो क्या स्मार्ट वर्क कर सकते हो। देखो मेरे दोस्त ने बताया था कि यूट्यूब पे काफ़ी ज़्यादा लेक्चर्स पड़े हैं सेम बुक्स के, ठीक है। सेम बुक्स को किसी बंदे ने यूट्यूब पे पढ़ा रखा है, ठीक है। अगर आपके बुक भी नहीं है तो आपको बुक खरीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, नहीं तो पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, उन वीडियोस को टू एक्स पे देख लेना है तुरंत से, ठीक है। ब्रीफ आइडिया आपको लग जाएगा और इससे ज़्यादा आपको ज़रूरत भी नहीं है, बस आपको एक ब्रीफ आइडिया इनफ होना चाहिए इंग्लिश के लिए, एंड इट्स ऑलमोस्ट डन, ठीक है। बस इतनी नॉलेज चाहिए आपको। अब बात आती है लॉजिकल रीजनिंग की। रीजनिंग ये प्रैक्टिस कहाँ से करें, ये भी तो सरदर्द है। तो एल आर ऐसा होता है कि एक तो आपकी मेंटल एबिलिटी पे डिपेंड करता है, प्लस प्रैक्टिस पे बहुत ज़्यादा करता है। अगर आपने प्रैक्टिस कर रखी है ना इसकी, तो मैं बता रहा हूँ आपका स्कोर बेटर हो जाएगा। तो ये कैसे करना है, मैंने तो देखो पर्सनली कुछ यू फॉलो नहीं करा था। मेरा दोस्त बता रहा था जैसे एस एस सी का एग्जाम होता है, ऐसे बिट्स होता है, ऐसे ही सी सेट एग्जाम होता है, यू पी एस सी, वो बता रहा था। तो उसमें भी एल आर आता है। तो उसने क्या करा था, कोई ऐसा अलग से कोर्स नहीं खरीदा था, उसने क्या करा, गूगल करा, उसके फ्री मॉक्स पड़े थे। किस देखो हर एक साइट पे कुछ ना कुछ फ्री मॉक होते हैं, एक या दो फ्री मॉक पड़े थे, ठीक है। तो उसने हर एक के दे दिए एल आर वाले क्वेश्चन, देख लिए कि किस तरह के एल आर के क्वेश्चन आते हैं, बस उस वो कह रहा है कि इतना इनफ है, अगर और कुछ रैंडम आएगा तो वो तुमसे वैसे भी नहीं होगा, तुम उसे छोड़ दोगे कि टाइम टेकिंग होते हैं एल आर के क्वेश्चन, ठीक है। और मैं आपको, सिंस आप मेरी वीडियो देख रहे हो ना, तो मैं आपको एक बोनस भी प्रोवाइड करता हूँ। अगर आपको एल आर के लिए कुछ प्रैक्टिस शीट चाहिए ना, तो मैं अपने टेलीग्राम पे अपलोड कर दे रहा हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से प्रैक्टिस शीट को डाउनलोड करके लगा लेना, एल आर आपका बेसिक लेवल का हो जाएगा, ठीक है। बस इतना सा कर लीजिए एंड यू आर डन, ठीक है। और अब मैं ज़रा पेपर सॉल्विंग स्ट्रेटजी पे आ जाता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि पेपर सॉल्व करना भी तो आना चाहिए, कैसे करना है। सिंस बिट्स का जो पेपर है वो स्पीड ओरिएंटेड रहता है, ठीक है, तो आपको स्पीड पे ध्यान देना है, नहीं कि क्वेश्चन को क्वालिटीली सॉल्व करने का, क्योंकि पेपर में क्वालिटी तो थोड़ी लो ही रहती है, ज़्यादा टफ नहीं आता है, ऐसा जेईई एडवांस का पेपर नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो सबसे बढ़िया है इंग्लिश, इंग्लिश ज़रूर से करके आना है, सबसे ज़्यादा टाइम आपका इंग्लिश बचेगा, बहुत जल्दी जल्दी सॉल्व हो जाता है, धड़ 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 मैं बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी पीसीएम वाले जो सब्जेक्ट हैं आपके ईजी साइड पर ही रहते हैं, इसमें तो देखो आपकी जितनी कमांड बैठी है, आपने जेईई के लिए जितना पढ़ा है, ठीक है, वो आपकी हेल्प करेगा, इसमें और कुछ मैं कमेंट नहीं करना चाहूँगा। और रीजनिंग थोड़ी टाइम टेकिंग होती है, तो ज़रा इसमें थोड़ा दिमाग लगा लेना, ऐसा ना हो कि तुम फंस जाओ, रीजनिंग का क्वेश्चन ही पढ़ा, ट्राई भी करा, आंसर भी गलत लगा दिया, तो रीजनिंग के थोड़े लास्ट में ही करा करो क्वेश्चन, ठीक है। तो थोड़ा स्मार्ट वर्क करना होता है, ठीक है। और तीन सौ प्लस लाना ज़्यादा टफ नहीं है अगर आप लॉजिक लगाओ तो। और मैं बता रहा हूँ अगर आपके तीन सौ के अराउंड आते हैं तो आपको डिसेंट ब्रांच मिल जाएगी, मतलब हो सकता है आपको सर्किटल ब्रांच आराम से मिल जाए।
के bits pilani के अंदर, bits pilani की बात कर रहा हूँ मैं, लोअर वालों की नहीं बात कर रहा, ठीक है। तो 300 आप टारगेट कर सकते हैं। तो यही वीडियो था एक ब्रीफ में आपको आइडिया देने का कि बिट्स कैसे करना है। और अगर आप काउंसलिंग में कंफ्यूज हैं तो ज़रूर से मुझे ज्वाइन कर लीजिए भाई, इस पे यूज़र नेम पे मैसेज कर देना, मैं आपको इंस्ट्रक्शन वगैरह बता दूंगा, ठीक है। तो चलता हूँ, मिलते हैं आपको आज के 9 बजे के सेशन में, अगर आपने ये ले रखी है काउंसलिंग तो। तो बाय बाय।